Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं golden era education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 28 फरवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारे इस लेसन में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। आफ्टर देन आप इसकी PDF डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इसकी PDF आपको मिल जाएगी। पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो जो इस तरह का रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है इसे आपको दबा लेना है। साथ ही जो बेल आइकन है साइड में घंटी बटन नीचे, इसे भी आप दबा लीजिएगा, जिससे आने वाली सारी जो नई वीडियोज़ है अपने चैनल की वो आपको मिलती रहेगी कंटिन्यू बिना मिस हुए। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए, निम्न में से किस दिन को राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया गया है? तो इसका आपका सही आंसर था 24 जनवरी, इसका सही आंसर था, ठीक है, कल की क्विज का। चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। तो देखिए पहला क्वेश्चन आज का, आर्थिक सहयोग के लिए भारत इटली संयुक्त आयोग की 20वीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? सही आंसर होगा नई दिल्ली में। देखिए इस बार जो ये 20वीं बैठक हुई है भारत इटली संयुक्त आयोग की, ये नई दिल्ली के अंदर आयोजित की गई है, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसके अंदर जो भारत का प्रतिनिधित्व किया प्रतिनिधित्व किया गया है इस बैठक में, वो किसके द्वारा किया गया है? जो हमारे भारत के वर्तमान में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं, कौन है? सुरेश प्रभु। उन्हीं के द्वारा इसमें भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किया गया है भारत का, ठीक है, सुरेश प्रभु के द्वारा। और जो इटली की तरफ से जो इसका इटली का जो प्रतिनिधित्व किया गया था वो किया गया था जो इटली के विकास मंत्री है वर्तमान में मिशेल गेरानी, ठीक है, उनके द्वारा जो है इसमें इटली का प्रतिनिधित्व किया गया था। देखिए इसका उद्देश्य जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया आपको आर्थिक सहयोग के लिए, यानी कि दोनों देशों के बीच में कृषि या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और अन्य ऐसे संबंधित क्षेत्रों के अंदर आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए ही इसका आयोजन करवाया जाता है हर साल, ठीक है। ये इसका बीसवां संस्करण था, यानी बीसवीं बैठक थी। पिछली जो उन्नीसवीं बैठक हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? इटली में हुई थी, ठीक है। इटली की जो राजधानी है रोम, वहाँ पे हुई थी बीसवीं बैठक, उन्नीसवीं बैठक, और बीसवीं बैठक हुई है नई दिल्ली के अंदर। इटली के बारे में मैंने बात की है यहाँ पे, तो इसके बारे में देखिए अगर थोड़ा सा जान लेते हैं हम। इटली की जो कैपिटल है मैंने बताया आपको रोम है, ठीक है। और यहाँ के जो करेंसी है वो है यूरो, यूरो यहाँ की करेंसी है, मुद्रा, ठीक है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। हाल ही शुरू की गई परिवार समृद्धि योजना के संबंध में दिए गए कथनों पर विचार करें। तो देखिए यहाँ पे परिवार समृद्धि योजना जो अभी रिसेंटली शुरू की गई है, लॉन्च की गई है, तो पहला ऑप्शन बोल रहा है इससे रिलेटेड कि हरियाणा सरकार द्वारा लॉन्च की गई यह नई परियोजना है। बिल्कुल सही है, ये जो परिवार समृद्धि योजना किसके द्वारा लॉन्च की गई है? हरियाणा सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है, ठीक है।
इसका उद्देश्य कमज़ोर परिवारों को सहायता उपलब्ध करवाना है। बिल्कुल सही है, इसका मकसद यही है, इसीलिए इसको शुरू किया गया है। इसके तहत कमज़ोर परिवार को छः हज़ार रुपये वार्षिक राशि दी जाएगी। तो ये भी सही है। यहाँ पे इसका जो बेनिफिट मिलेगा वो कितना मिलेगा, प्रतिवर्ष जो है छः हज़ार राशि, छः हज़ार रुपये की वार्षिक राशि दी जाएगी जो यहाँ पे लोग होंगे परिवार उनको, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है कि पंद्रह हज़ार से कम मासिक आय वाले व्यक्ति योजना के पात्र होंगे। तो इसकी पात्रता क्या होगी इस योजना की, जिनकी जो मासिक आय है वो पंद्रह हज़ार रुपये से कम है उन्हीं को इस योजना का लाभ मिलेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे चार ऑप्शन सही है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, उपयुक्त सभी सही है। एक नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध में जासूसी करने वाली भारतीय मूल की पहली महिला नूर इनायत खान को ब्लू प्लाक योजना के तहत सम्मानित किया गया है। यह किस देश की योजना है? सही आंसर होगा ये योजना है ब्रिटेन की, ब्लू प्लाक योजना, ठीक है। इसके तहत हाल ही में जो ये भारतीय मूल की पहली महिला जासूस थी जिसका जिनका नाम है नूर इनायत खान, ठीक है, इनको ये सम्मान दिया गया है। देखिए यहाँ पे अगर बात करते हैं तो इन्होंने जो है द्वितीय विश्व युद्ध में जासूसी की थी, एक जासूस थी ये, और ब्रिटेन के अंदर जो है इन्होंने ब्रिटेन की तरफ से एक मिशन शुरू किया था जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उसके अंदर जासूसी का, और उसी मिशन के लिए जो ब्रिटेन है उसने ये पुरस्कार इनको दिया है, ठीक है। यही इसका मकसद है देने का। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। उसके बाद में देखिए अगर बात करते हैं यहाँ पे ब्रिटेन की मैंने बात की है तो ब्रिटेन की जो कैपिटल है आप ध्यान रख सकते हैं, लंदन ब्रिटेन की कैपिटल है, और जो मुद्रा है वो है पाउंड स्टर्लिंग यहाँ की करेंसी है, ठीक ठीक है, पाउंड स्टर्लिंग। तो ये दोनों चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। हाल ही में सरकार ने देश के छः हवाई अड्डों को 50 साल के लिए किस संस्था को कॉन्ट्रैक्ट पर दे दिया है? सही आंसर होगा अदानी ग्रुप को। देखिए यहाँ पे देश के छः हवाई अड्डों को सरकार ने लीज पर दे दिया है, कॉन्ट्रैक्ट ठेके पर दे दिया है 50 साल के लिए, यानी कि उनका जितना भी जो रख रखाव होगा, देख रेख होगी सारी अब जो है यही करेगा अदानी ग्रुप। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है ये। और यहाँ पे मैं अदानी ग्रुप की अगर बात करता हूँ तो देखिए जो अदानी ग्रुप है ये हमारे भारत का ही एक ग्रुप है, मतलब कि कंपनी संस्था है जो विभिन्न उत्पादों से संबंधित जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम है उसी से संबंधित ये ग्रुप है, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर गुजरात के अंदर है और इसके जो संस्थापक है वो है गौतम अदानी। गौतम अदानी इसके संस्थापक हैं और इसके जो वर्तमान में चेयरमैन है वो है प्रीति अदानी, ठीक है। चेयरमैन ध्यान रख लीजिएगा, वर्तमान में चेयरमैन है प्रीति अदानी। तो दोनों चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा।
उसके बाद में देखिए यहाँ पे जो हवाई अड्डे यहाँ पे कॉन्टैक्ट पे दिए गए हैं उनके नाम आप ज़रूर ध्यान रख लीजिएगा। एक तो लखनऊ हवाई अड्डा है, एक जयपुर हवाई अड्डा है, एक तिरुवनंतपुरम का हवाई अड्डा, मंगलूर का हवाई अड्डा है, गुवाहाटी और अहमदाबाद। ये जो नाम मैंने बताए हैं इनको यहाँ पे ये मतलब कि दिया गया है कॉन्टैक्ट पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। हाल ही चर्चा में रहे इस्कॉन मंदिर के संबंध में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं इस्कॉन टेम्पल की। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन बोल रहा है कि यह मंदिर दक्षिणी दिल्ली में स्थित है। बिल्कुल सही है, ये कहाँ स्थित है? दक्षिणी दिल्ली के अंदर। दूसरा बोल रहा है हाल ही प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ विश्व की सबसे बड़ी गीता का विमोचन किया है। बिल्कुल सही है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी अच्छी अपडेट है। तो विश्व की सबसे बड़ी जो गीता जो पुस्तक ग्रंथ है हमारा, ठीक है, पवित्र ग्रंथ, उसका यहाँ पे विमोचन किया है या इसकी जो है यहाँ पे उसका लॉन्च किया है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन बोल रहा है कि इस गीता में 670 पन्ने हैं यानी कि पेज है और 800 किलोग्राम इसका वजन है, तो ये भी सही है। एक आप बेसिक नॉलेज के लिए ध्यान रख सकते हो, इसका जो वेट है वो कितना है, 800 किलोग्राम है और इसमें जो पेज पेजेस की संख्या है वो 670 है, ठीक है। उसके बाद में यह ग्रंथ लगभग तीन मीटर लंबा और दो मीटर चौड़ा है, तो ये भी सही है। इसकी लेंथ और चौड़ाई जो है आप ध्यान रख सकते हैं बेसिक नॉलेज के लिए। तो ये सारे अपडेट्स यहाँ पे सही है इससे रिलेटेड, तो ऑप्शन आपका सही होगा, उपयुक्त सभी सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। हाल ही खबरों में रही क्विक रिएक्शन मिसाइल QRSM के संबंध में दिए गए कथनों पर विचार करें। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं क्विक रिएक्शन मिसाइल जिसको कहते हैं QRSM, ठीक है। तो पहला ऑप्शन बोल रहा है कि इसका निर्माण DRDO द्वारा किया गया है। बिल्कुल सही है, जो भारत का ही एक निर्मित, भारत की ही निर्मित एक मिसाइल है, यानी कि एक स्वदेशी मिसाइल है ये। और हाल ही में इसका परीक्षण चंदीपुर का जो उड़ीसा का जो चंदीपुर तट है वहाँ से सफलतापूर्वक किया गया है, तो ये भी सही है। रिसेंटली इसका परीक्षण कहाँ किया गया है? जो उड़ीसा का चंदीपुर तट है वहीं से इसका सफल परीक्षण किया गया है। तीसरा बोल रहा है कि यह ज़मीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। ये ज़रूर इंपॉर्टेंट ध्यान पॉइंट है, ध्यान रखना इसको, ठीक है। इस तरीके से ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस तरीके की मिसाइल है, तो ध्यान रखना है ये ज़मीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, ठीक है। तो आपका सही आंसर होगा उपयुक्त सभी सही है, पहला, दूसरा, तीसरा, यानी कि सभी ऑप्शन यहाँ पे सही है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। देखिए केंद्रीय कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी ने किस जगह पर तीतनवाला संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो सही आंसर है राजस्थान में। देखिए राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ पे, वैसे आपको ध्यान रखना है।
उस वहीं पे ये यहाँ पे तितनवाला संग्रहालय की स्थापना की गई है। और ये स्थाप जो अभी इसका उद्घाटन किया है वो किसने किया है? केंद्रीय कपड़ा मंत्री जो है स्मृति ईरानी, इनके द्वारा, ठीक है। देखिए ये तितरवाला संग्रहालय किससे संबंधित है मैं आपको बता देता हूँ। जो राजस्थान में जो छीपा समाज है, ठीक है, जो छीपा जाति है, उनकी एक पेंटिंग है जिसका नाम है hand block painting. Hand block painting का संबंध किससे है? छीपा समाज से है। और उसी को प्रमोट करने के लिए ये संग्रहालय का जो है उद्घाटन किया गया है, ठीक है, ये ध्यान रख लीजिएगा। राजस्थान के सीएम वर्तमान में अशोक गहलोत है, आप ध्यान रख लीजिएगा। और गवर्नर है कल्याण सिंह, ठीक है, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। हाल ही में शुरू गर्भ इनी मिशन का उद्देश्य क्या है? यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो गर्भ इनी मिशन रिसेंटली शुरू किया गया है, इसका मकसद क्या है? तो इसका उद्देश्य है मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए ही इस मिशन को शुरू किया गया है, ठीक है, ये बस इतना सा आप ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय वायुसेना द्वारा पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक 2.0 के दौरान निम्न में से किस विमान को उपयोग किया गया है? तो ये किया गया है मिराज का। देखिए काफ़ी अच्छी अपडेट है, ध्यान रखिएगा इसका विमान का नाम। जो अभी रिसेंटली सर्जिकल स्ट्राइक 2 हुई है वो मिराज 2 जो विमान है उसके उपयोग किया गया है इसके अंदर, ठीक है। लगभग यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली पंद्रह सॉरी बारह विमान बारह मिराज विमानों का जो है यहाँ पे उपयोग किया गया था इस स्ट्राइक में। और इसके अंदर जो है इस स्ट्राइक के दौरान लगभग हज़ार किलो जो विस्फोटक है उसका यूज़ किया गया था, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। और बाकी सारी चीज़ें अभी जैसे कि ये सर्जिकल स्ट्राइक क्यों हुई थी ये सारी तो आप पता ही होगा, पाकिस्तान के अभी जो हमारे दोनों देशों के बीच में जो चल रहा है, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने पहले भी आपको बता दिया है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं हम। निम्न में से किस राज्य के द्वारा माता पिता की सुरक्षा के लिए प्रणाम आयोग का गठन किया गया है या इसको मंजूरी दी गई है? सही आंसर होगा असम। असम राज्य सरकार ने ही ये यहाँ पे इस आयोग के गठन को मंजूरी दी है, इसके लिए बिल पारित किया है। और इसका जो उद्देश्य वो है, जो राज्य के जो सरकारी कर्मचारी है उनके जो बुजुर्ग माता पिता हैं उनकी देखभाल के लिए ही इस आयोग का गठन किया गया है, ठीक है। और इसका हाल ही में जो है लॉन्च, इसको गठित किया गया है, इसका उद्घाटन किया है जो सर्बानंदा सोनोवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, उन्हीं के द्वारा जो है इसको पास किया गया है, ठीक है। यहाँ के मुख्यमंत्री आप जैसा कि मैंने बताया सर्बानंदा सोनोवाल है, ठीक है, सीएम, ये ध्यान रख लीजिएगा।
नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, दिल्ली में आयोजित किए जा रहे हैं आईएसएसएफ विश्व शूटिंग चैंपियनशिप में मनु भाकर और ब्लैंक स्पेस ने 10 मीटर एयर पिस्टल में की मिश्रित प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीत लिया है। तो यहाँ पे देखिए ब्लैंक स्पेस का एक क्वेश्चन डाला गया है, तो इसमें जो फेल होगा वो होगा सौरभ चौधरी, ठीक है। यानी कि जो अभी जो दिल्ली के अंदर आईएसएसएफ शूटिंग चैंपियनशिप चल रही है उसके अंदर जो 10 मीटर एयर पिस्टल की मिश्रित स्पर्धा में जो गोल्ड मेडल जीता है वो किसने जीता है? मनु भाकर और सौरभ चौधरी ने। इन दोनों ने जो है संयुक्त रूप से इसके अंदर गोल्ड मेडल जीता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। बाकी की यहाँ पे नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। नई दिल्ली में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा क्वालिटी एक्रीडिटेशन एंड रैंकिंग नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। यह किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? जो हाईलाइट आप देख रहे हो रेड कलर में, क्वालिटी एक्रीडिटेशन एंड रैंकिंग, इस पुस्तक का हाल ही में जो है लॉन्च किया गया है एम वेंकैया नायडू जी उपराष्ट्रपति हैं उनके द्वारा, और ये लिखी गई है डॉक्टर एच चतुर्वेदी के द्वारा। डॉक्टर एच चतुर्वेदी के द्वारा जो है ये लिखी गई है पुस्तक, और ये ध्यान रख लीजिएगा इतना सा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप देख रहे हो इसका इंग्लिश वर्ड मीनिंग है क्वालिटी एक्रीडिटेशन। यहाँ पे एक्रीडिटेशन जो है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है मान्यता, ठीक है, ये ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, किस राज्य ने फिल्मों के निर्माण के लिए अनुकूल इकोसिस्टम विकसित करने के उद्देश्य से फिल्म नीति 2019 को मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा का जो मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक, उन्हीं के द्वारा ये फिल्म नीति 2019 जो है इसको मंजूरी दी गई है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। इसका मकसद है राज्य में फिल्मों के निर्माण के अनुकूल जो है इकोसिस्टम डेवलप करना, यही इसका मकसद है, ठीक है। और यहाँ के गवर्नर है वो है गणेशी लाल, ठीक है। तो दोनों चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा, जो गवर्नर है वो गणेशी लाल है और जो मुख्यमंत्री वो है नवीन पटनायक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मिसटाइपिंग है, प्रधानमंत्री है यहाँ पे, ठीक है। ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में राइजिंग इंडिया सम्मेलन 2019 का उद्घाटन किया है। इसका विषय क्या है? तो इसका विषय है beyond politics defining national priorities. ये इसका विषय है, जिसका हिंदी में मतलब होता है राजनीति से दूर या परे राष्ट्रीय प्राथमिकताओं को परिभाषित करना, ये इसका हिंदी में मतलब होता है, ठीक है। तो ये इसका विषय था इस बार का राइजिंग इंडिया सम्मेलन का, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश में सौर परियोजनाओं के क्रियान्वयन के लिए बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा किस बैंक से 130 मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण लेने हेतु एक समझौता किया गया है? तो ये समझौता हुआ है K F W K F W development bank जो है, और ये कौन से देश का बैंक है? जर्मनी का बैंक है। ध्यान रखिएगा, ये जो बैंक है जर्मनी का बैंक है, जिसी के साथ हमारे जो भारत का बैंक ऑफ बड़ौदा बैंक है इसने समझौता किया है 130 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण लेने हेतु ये समझौता हुआ है, जिसका मकसद क्या होगा, हमारे देश के अंदर जो सौर परियोजना है उनके क्रियान्वयन के लिए ही ये ऋण को यहाँ पे समझौता किया गया है। ठीक है, ये ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट अब बात करते हैं जो आज की क्विज है आपके लिए, इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है। तो देखिए क्वेश्चन आज का, निम्न में से किसने ईरानी ट्रॉफी 2019 का खिताब जीता है? तो जो भी आपका सही आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। सो गाइस ये थी आज की current affair. I hope video आपको पसंद आई होगी। किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। तो अभी के इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching us. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।